देश कोरोना महमारी के संकट से जूच रहा है और इसकी दूसरी लहर तो बेहद ही भयानक रूप लेकर आई एक-एक दिन में लाखों केसे सामने आ रहे हैं जिसके चलते अब अस्पतालों में बेट से लेकर ऑक्सिजन और दवायों तक की किल्लत देखने को मिल रही है वही दूसरी तरफ कई बड़ी हस्तियां इस कठिन समय में मदद के लिए आ गया ही अमिताब बच्चन ने अपनी ट्वेटर हैंडल पर एक वीडियो शेर किया इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि उन्होंने वैक्स लाइव ग्लोबल इवेंट में भाग लिया जो की कोरोना वायरस से जुड़ा हुआ वीडियो शेर करते हुए अमिताब बच्चन ने लिखा इसमें भाग लेकर गौरवानवत पहसूस कर रहा हूँ और भारत के लिए लड़ाई जारी वही वीडियो में अमिताब बच्चन ने कहा नमस्कार मैं अमिताब बच्चन हूँ मेरा देश भारत कोरोना महमारी की दूसरी लहर से जूच रहा है एक वैश्विक नागरिक होने के नाते मैं विश्व के सभी लोगों से निवेदन करता हूं कि वो खड़े अपनी सरकारों और फार्मा कमपनी से बात करे और उन्हें सहयोग देने की अपलील करे हर छोटा प्रयास रंग लाता है जैसे महात्मा गांधी जी ने कहा था कि आप सरलता से पूरी दुनिया को हिला सकते हैं शुक्रिया बतादे कि अमिताब बच्चन ने दिल्ली में कोविट सेंटर के लिए दो करोड रुपे भी दिये इस बात की जानकारी दिल्ली सिख गुर्द्वारा मैनेजमेंट कमिटी के अध्याक्ष मंजिंदर सिंग सिरसा ने दिये उन्होंने ट्वीट करते हुए लखा सिख महान है सिखों की सेवा को सला ये शब्द थे अमिताब बच्चन जी के जब उन्होंने श्री गुरु तेग बहादूर कोविट केर फेसिलिटी के लिए दो करोड रुपे का योगदान दिया दिल्ली ऑक्सिजन से जूच रही अमिताब जी करीब रोजाना मुझे फोन करके फेसिलिटी के बारे में जायजा लेते रहते हैं वही अपने दूसरे ट्वीट में मंजिंदर सिर्सा ने रिखा बताते चले कि कोरोना काल में कई स्टार्स मदद के लिए आ गया रहे कुछ दिनों पहले ही अक्षे कुमार ने पूर्फ क्रिकेटर और बीजेपी सांसद गौतम गंभीर की संस्था को एक करोर रुपे दान दिये थे इसके अलावा अक्षे ने अपनी वाइफ ट्विंकल के साथ मिलकर सो अक्सिजन कंसिंट्रेटर्स दान किये थे इसके अलावा सोनु सूत, सल्मान खान, अजय देवगर, प्रियंका चोपड़ा और अनुश्का शर्मा समेथ कई स्टास मदद के लिए आ गया रहे वैसे आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताए और बॉलिवुट से जोड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ